हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एक चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण तथा उसी चाप द्वारा वृत्त पर बने कोण में संबंध को सीखेंगे और समझेंगे। फ्रेंड्स देखिए, ये आपका क्या है, एक वृत्त है। वृत्त जब आप बनाते होंगे तो इसमें एक क्या होगा, केंद्र होगा, ठीक है। इस केंद्र का नाम ओ ले लेते हैं। अब क्या कर रहा है फ्रेंड्स, देखिए ये आपका प्रमेय, इसको पढ़िए। देखिए एक चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण, जैसे चाप का मतलब होता है कि यहाँ पे एक बिंदु ले लेंगे और यहाँ पे एक बिंदु ले लेंगे, ये एक चाप होता है, इसका नाम आप दे सकते हैं ए बी। तो ये क्या हो जाएगा आपका एक चाप, इसके द्वारा केंद्र पर कोण बनाइए। देखिए इस दोनों का आपस में मिला दीजिए, जब इन दोनों को मिलाएंगे आपस में तो यहाँ पे एक कोण बनेगा। फिर कह रहा है कि इसी चाप के द्वारा वृत्त पर कहीं एक कोण बना लीजिए। तो मान लीजिए ऐसे बना लेते हैं, इसको यहाँ पे मिलाते हैं, यहाँ पे इसको मिला लेते हैं, तो यहाँ पे जो कोण बनना है इसका नाम सी दे रहे हैं। तो देखिए आपका कहने का मतलब ये है कि एक चाप द्वारा केंद्र पर जो बना कोण है, इसी चाप द्वारा वृत्त के किसी बिंदु पर बना कोण का क्या होता है, दुगुना होता है। ये याद रखना, यानी कहने का मतलब ये है सीधे सीधे आपको याद क्या रखना है कि जो ए ओ बी होता है, कोण ए ओ बी जो होता है, इसके यहाँ पे जो कोण बन रहा है उसका कितना होता है, दो गुना, यानी दो गुणे कोण ए सी बी, यानी ए सी बी। ये संबंध होता है फ्रेंड्स, आप इसको याद रखेंगे तभी आप इससे संबंधित क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका प्रमेय क्या है कि ये कह रहा है कि एक चाप द्वारा, जैसे चाप ये है, इसी चाप द्वारा केंद्र पर जो बना कोण है, फिर इसी चाप द्वारा जो इसके परिधि पर बना कोण है, तो जो परिधि पर बनता है इसका ये क्या होता है, दुगुना होता है। जैसे देखिए ए ओ बी है, ए ओ बी किसका, यहाँ पे जो कोण बनेगा उसका ये क्या है, दुगुना। या इसी चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं फ्रेंड, जैसे ए सी बी ज्ञात करना होगा तो यहाँ पे लिखेंगे ए सी बी, यानी कोण ए सी बी बराबर क्या हो जाएगा, ए ओ बी, यानी कोण ए ओ बी, इसका क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। यानी जैसे ए सी बी आपको ज्ञात करना होगा तो दो की इधर पक्षांतर करेंगे तो ए सी बी बराबर लिख सकते हैं कि कोण ए ओ बी, यानी केंद्र पर जो कोण बन रहा है इसका क्या होता है, आधा होता है। तो इसको ये भी आप लिख सकते हैं। तो सीधे सीधे फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि केंद्र पे जो कोण बनता है वो यहाँ पे जो परिधि पर बने कोण का दुगुना होता है। चलिए इस पे एग्जाम्पल लगाते हैं जिससे आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, आपका एग्जाम्पल है कि यहाँ पे दिया ए सी बी बराबर पैंतीस, यानी कि ये आपके सामने चित्र ऐसे देगा और इसमें पूछ देगा कि यहाँ पे ए ओ बी का मान ज्ञात कीजिए। आपसे यहाँ पे ए ओ बी पूछ सकता है या यहाँ पे सी पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सी का मान दिया है और ए ओ बी का पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि संबंध बस पता होना चाहिए। देखिए संबंध क्या है कि ए ओ बी, यानी कि यहाँ से होगा ए ओ बी बराबर कितना होता है, यानी ये केंद्र पर बना कोण है, ये परिधि पर बने कोण का दुगुना होता है, यानी दो गुणे कोण ए सी बी, ए सी बी, यहाँ पे ए ओ बी ज्ञात करना है आपको, तो ए ओ बी लिखेंगे बराबर दो गुणे ए सी बी का मान कितना दिया पैंतीस, यहाँ पे पैंतीस लिखेंगे। अब यहाँ पे गुणा के लिए पैंतीस का दो में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा सत्तर अंश, यानी कि ए ओ बी कितना हो गया आपका सत्तर अंश। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जब भी आपका प्रश्न मिले तो आप इसी प्रकार जैसे बताए हैं, यदि आपको ये वृत्त का जो एक चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण है उसी चाप द्वारा परिधि पर बने कोण का दुगुना होता है, ये संबंध आपको पता रहेगा। तो इस प्रकार से सवाल जब भी पूछेगा आपके पेपर में तो आप आसानी पूर्वक लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर तो ये होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।